Hello friends, welcome back to my channel. और लॉकडाउन के दौरान सभी कुछ ना कुछ नया नया बना रहे हैं, तो मैंने आज सुबह Instant French Fries कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी जो है आप लोगों के लिए बनाई है। तो इस वीडियो को पूरा देखें और आप तुरंत बनाकर तुरंत खा सकते हैं french Fries. तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ईजी है और बच्चे इसको खाकर बहुत खुश हो जाते हैं। तो बनाने का तरीका कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पर हमको लेने हैं चिप्सोना आलू। ये आलूओं का नाम है चिप्सोना और french Fries के लिए चिप्सोना आलू बेस्ट माने जाते हैं। तो आपको आलूओं को छील कर और french Fries की शेप में काट सकते हैं। और जब भी आप आलू खरीदते हैं french Fries के लिए, थोड़े से बड़े आलू खरीदिए जिससे कि बड़ी-बड़ी जो है french Fries आपकी बन सके। तो बस इनको french Fries की शेप में आपको काट लेना है, अच्छे से वॉश कर लेना है जिससे कि इसके ऊपर लगी जो है रेत, धूल, मिट्टी सब हट सके। और धोने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे प्यारे प्यारे चिप्सोना आलू। और अब इसको आपको थोड़ा सा बॉईल करना है, थोड़ा सा हीट अप करना है और थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ। और ये जो हम बना रहे हैं French Fries, इंस्टेंट बनाकर इंस्टेंट खा सकते हैं, बिल्कुल बाजार जैसा लगता है टेस्ट इसका। और बस अच्छे से आपको इसको चलाना है और एक बॉईल आने पर हम इसको निकाल लेंगे। देखिए पानी जो है उबलने लगा है, जैसा कि हम लोग चिप्स में करते हैं, नॉर्मल होली के दौरान जो चिप्स उतारते हैं वैसे ही ये आ, हमको करना है। सिर्फ एक स्टीम लगानी है आलूओं को और हमें आलूओं को निकाल लेना है। देखिए थोड़ा सा पानी जो है बॉईल होने लगा है, गर्म हो गया है, आलू हीटअप हो गए हैं, अंदर से गर्म हो गए हैं और बस इनको निकाल लेना है। हमें इसके अंदर आलू पकाने नहीं हैं, बस हमें हल्का सा स्टीम देना है इन्हें। हमें ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं उबालने हैं, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा स्टीम देना है, भाप लगानी है। और उसके बाद आप कॉटन के कपड़े पर इसको रख लें। रखने के बाद आप इनको अच्छे से पोंछ लें। पोंछने के बाद आप इसको या तो फ्रिज में रख सकते हैं, नहीं तो हल्का सा हवा लगवा सकते हैं। फ्रिज में रखने के बाद बढ़िया हो जाते हैं। तो और आधे घंटे के बाद जैसे ही मैंने फ्रिज में से निकाले हैं आलू, और अब आपको सीधा इनको डाल देना है थोड़ा-थोड़ा करके कढ़ाई में। कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है, आप सरसों का तेल, ऑलिव ऑयल कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन रिफाइंड ऑयल में बहुत ही ज़बरदस्त French Fries बनते हैं, क्रिस्पी क्रिस्पी। तो बस आपको क्या करना है, इनको अभी ज़्यादा नहीं सेका लगाना है, तो इनको अभी हमें ऐसे ही उतार लेना है कुछ इस तरीके से। और ऐसे करके हमें सारे जो है French Fries उतार लेने हैं। तो धीरे धीरे करके मैं French Fries सारे उतार लूँगी और इकट्ठे करके रख लूँगी। इनको आपको हवा लगवानी है, आप पंखे के नीचे ठंडा कर सकते हैं, ठीक है ना। फ्रिज में अब इसको नहीं रखना है, ठंडा सिर्फ आपको हवा के नीचे ही करना पड़ेगा। जैसे ही ये ठंडे हो जाते हैं तो आप इनको बिल्कुल तेज़ गर्म करना है तेल, और उसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके फ्राई कर लेना है और आपके French Fries हो जाएंगे बिल्कुल तैयार। और मैं आपको आगे दिखाऊंगी इसके ऊपर आप क्या स्प्रिंकल कर सकते हैं जिससे कि बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि ये मार्केट के हैं। तो बस आपको धीरे-धीरे करके इन्हें फ्राई कर लेना है, गैस होनी चाहिए बिल्कुल तेज़।
और बस आपको इनको चलाते जाना है और देखिए धीरे धीरे कलर आना स्टार्ट हो गया है। इनको आपको डार्क ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल लाइट कलर का रखना है। आलू बिल्कुल पक गए हैं और french Fries का जैसा कलर देना है सिर्फ आपको। और देखिए french Fries बिल्कुल तैयार हैं। और अब इसके ऊपर डालना है मसाला। मसाले में हम कुछ खास नहीं डालेंगे, सिर्फ डालेंगे सेंधा नमक। जो वर्त वाला नमक होता है उससे बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ ड्राई पुदीना, घर में सूखा हुआ पुदीना है और उसको मसल कर हमें डालना है इसके ऊपर। और अब आप french Fries खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त french Fries बने हैं और instant French Fries बनते हैं और बच्चों को, परिवार को, सबको ये बहुत पसंद आते हैं। इसके साथ आप कोल्ड ड्रिंक ले सकते हैं, कॉफ़ी ले सकते हैं, चाय ले सकते हैं। दिखने में तो डिलीशियस हैं ही, पर खाने में उतने उतने ही ज़्यादा डिलीशियस हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे फ्रेंड्स, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा french Fries बनाने का वो ज़बरदस्त रहा। अगर इसी मेथड से आप french Fries बनाते हैं तो आपको सेटिस्फेक्शन वाला french Fries मिलेगा और आप तुरंत बनाकर तुरंत ही खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी से इस वीडियो को फॉरवर्ड करना नहीं भूलें। Okay, bye bye, take care. फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।